Hello friends, JAYSINH RAJPUT channel में आपका हार्दिक स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका फोटो आपके फ़ोन में क्लियर नहीं है, ब्लर है, तो वो फोटो को आपके ही फ़ोन में क्लियर कैसे करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। हम हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर चलते हैं।
हम हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ गए। तो चलिए हम यहाँ से प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च करना है Remini, R E M I N I, Remini. जैसे ही आप सर्च करते हो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आ जाएगा, ये एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन पे हम क्लिक करते हैं और ये एप्लीकेशन का लोगो कुछ ऐसा है। तो चलिए अब हम ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके इंस्टॉल करना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना शुरू कर दिया है। ये एप्लीकेशन 33.93 एम बी की है, यानी कि आप 34 एम बी की भी ये एप्लीकेशन को बोल सकते हो। और फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन मेरे फ़ोन में इंस्टॉल हो गई है। तो चलिए हम चले जाते हैं हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर, और मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर ये एप्लीकेशन का लोगो कैसा दिखता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए हम हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर चले जाते हैं। यहाँ से हम हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ गए और मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर ये एप्लीकेशन का लोगो कुछ ऐसा दिखता है। तो चलिए अब ये एप्लीकेशन को हम ओपन करते हैं। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर भी हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर भी नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें साइन इन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही साइन इन पे क्लिक करते हो, अगर ये एप्लीकेशन आप पहली बार यूज़ कर रहे हो, अगर ये एप्लीकेशन में आपका अकाउंट नहीं है तो यहाँ से आपको साइन अप पे क्लिक करना है और ये एप्लीकेशन में आपका ईमेल एड्रेस डालना है। यहाँ पर आपका वेरिफिकेशन कोड आएगा, वो वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पर फिल कीजिए और यहाँ पर आपका पासवर्ड क्रिएट कीजिए। और पासवर्ड क्रिएट करने के बाद यहाँ पर आपको साइन अप पे क्लिक करना है। अब जैसे ही साइन अप पे क्लिक करोगे, साइन अप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें साइन इन पे जाना है और यहाँ पर आपने जो भी ईमेल एड्रेस डाला होगा साइन अप पे, वो ईमेल एड्रेस को यहाँ पर एंटर कीजिए और साइन अप पे आपने जो भी पासवर्ड लिखा है वो पासवर्ड को यहाँ पर आपको एंटर करना है। पासवर्ड एंटर करने के बाद साइन इन पे क्लिक कीजिए और आप ये एप्लीकेशन में साइन इन हो जाएंगे। या फिर फ्रेंड्स, आपको यहाँ से साइन अप या फिर साइन इन नहीं करना हो तो आप डायरेक्टली फेसबुक या गूगल से भी साइन इन हो सकते हो। तो मैं आपको फेसबुक से साइन इन होके बता देता हूँ। मैं फेसबुक पे क्लिक करता हूँ और मैंने जैसे ही फेसबुक पे क्लिक किया तो आप देख पा रहे हो कि ये एप्लीकेशन में मैं तुरंत ही लॉगिन हो गया हूँ। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर पहला ही ऑप्शन है एनहेंस लिखा हुआ है, हमें इस पर क्लिक करना है और एनहेंस पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर यूज़ it पे क्लिक करना है। अब जैसे ही यूज़ it पे क्लिक करते हो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ रहा है, हमें यह ऑप्शन को एलो कर देना है। अब जैसे ही एलो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा, आपके गैलरीज के फ़ोटो आ जाएंगे।
आपको यहाँ से कोई भी फ़ोटो को, आपको जो भी फ़ोटो को क्लियर करना है वो फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपको आपके गैलरी में जैसे फोल्डर बनाए होते हैं वो फोल्डर को ओपन करना है और इजीली आपको वो फ़ोटो के पास पहुंचना है, तो आप यहाँ से ये ऑप्शन लिखा हुआ है कैमरा रोल, उस पर क्लिक करके आपके फोल्डर्स यहाँ पर आप देख पाओगे। तो फ्रेंड्स, मैं अभी फोल्डर को ओपन नहीं कर रहा हूँ और यहाँ से ही एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये मेरा फ़ोटो मैंने सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ से अगर आपको क्रॉप करना है तो क्रॉप भी कर सकते हो। मैं क्रॉप पे क्लिक करता हूँ और फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि आप आपके फ़ोटो को जूम करते हो तो आपका फ़ोटो फट जाता है, यानी कि क्लियरनेस चली जाती है। तो मैं आपको जूम करके बता देता हूँ। आप देख पा रहे हो मेरे फ़ोटो से कितनी सारी क्लियरनेस चली गई है। अब मेरे फ़ोटो को मैं इतना ही जूम रखूँगा और अब मैं यहाँ से राइट की साइन पे क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से राइट की साइन पे क्लिक कर दिया है। अब आप जैसे ही ये राइट की साइन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर लिख के आ रहा है क्रिएटिंग टास्क। ये जैसे ही कंप्लीट होगा आपके वहाँ एक ऐड चालू हो, देख पा रहे हो यहाँ पर ये ऐड आ रही है। ये ऐड यहाँ पर 30 सेकेंड्स या फिर 15 सेकेंड्स की भी आ सकती है। ये ऐड जैसे ही कंप्लीट होती है ये ऐड को यहाँ से आपको कट कर देना है। आप जैसे ही कट करते हो आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर एक बीच में आप लाइन देख पा रहे हो, ये लाइन को आप ऐसे सेट भी कर सकते हो। यहाँ पर ये लाइन के जो राइट साइड की तरफ है वो एप्लीकेशन ने क्लियर करके फ़ोटो को दिया है और यहाँ पर जो लाइन के लेफ़्ट साइड है वो हमारा जो रियल फ़ोटो है वो है। तो आप देख पा रहे हो पहले ये फ़ोटो कैसा था और एप्लीकेशन ने कितना क्लियर करके दिया है। ये फ़ोटो को आप ऐसे ही क्लियर कर सकते हो, कोई भी फ़ोटो को आप ऐसे क्लियर कर सकते हो। क्लियर करने के बाद ये एप्लीकेशन में आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है ऊपर की तरफ, ये डाउनलोड के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। और फ्रेंड्स, आप जैसे ही डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने वापस से एक ऐड आएगी। वो ऐड भी 15 सेकेंड्स या 30 सेकेंड्स की हो सकती है। वो ऐड को भी पूरा देखना है और ऐड जैसे ही कंप्लीट होती है आपको वो ऐड को क्लोज़ कर देना है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये फ़ोटो मेरे गैलरी में सेव हो गया है। मैं आपको मेरा गैलरी भी ओपन करके बता देता हूँ। तो चलिए हम चले जाते हैं होम पेज पे और यहाँ से हम गैलरी को ओपन करते हैं। गैलरी ओपन होने के बाद ये मेरा फ़ोटो आ गया है। तो चलिए हम ये फ़ोटो को ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हो ये फ़ोटो कितना क्लियर हो के आ गया है वो एप्लीकेशन में। तो फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन में आप कोई भी फ़ोटो को ऐसे क्लियर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स बेल आइकन दबाने का याद रखना।